नमस्ते, मैं हूं प्रदीप शुक्ला, स्वागत है आपका अपने चैनल स्टडी विद प्रदीप पे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि एक विज्ञानोत्तरी नामक सीरीज चल रही है जिसका एक पहला सेशन है और इसमें हम वैसे प्रश्नों को लेकर आते हैं जो प्रश्न या तो एग्जाम में पूछे गए हैं या तो पूछे जाने की प्रबल संभावना है। जितने भी स्टेट पीसीएस के चाहे स्टेट के परीक्षाएँ होती हैं जहाँ पे विज्ञान से प्रश्न आते हैं, चाहे यूपी ट्रिपल एस सी हो, चाहे बिहार ट्रिपल एस सी हो, चाहे झारखंड ट्रिपल एस सी हो, एम पी ट्रिपल मतलब कहीं के जो एम पी व्यापम हो, तो जहाँ पे स्टेट पीसीएस के पेपर होते हैं और सब, तो वहाँ पे विज्ञान से प्रश्न पूछे जाते हैं। वहाँ के लिए ये सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको ज़रूर देखनी चाहिए। इसमें आए हुए प्रश्नों की ही श्रृंखलाएँ होती हैं और ऐसे भी कुछ प्रश्न होते हैं जो इंपॉर्टेंट बन सकते हैं और उसके साथ डिस्क्रिप्शन की चीज़ों जब आपको बताई जाती है तो उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन मिलते हैं। पच्चीस से तीस प्रश्न होते हैं, तो आपको जरूर देखना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पे है, which of the following is a solid. निम्न में कौन सा ऐसा है जो कि ठोस पदार्थ है? तो आप बताएंगे कौन सा ठोस पदार्थ है। आप जानते हैं आयोडोफार्म है। आयोडोफार्म एक पीला ठोस विशेष गंधयुक्त अस्थिर पदार्थ है। यह तीव्र कीटाणुनाशक होता है। यह क्या है? एक तीव्र कीटाणुनाशक है। हो सकता है अगली हम ये पूछ लिया जाए निम्न में से तीव्र कीटाणुनाशक कौन है, उसमें एक नाम आयोडोफार्म हो। ठीक है, उसके बाद अगला प्रश्न, जैसा कि आप सब जानते हैं क्लोरोफार्म के बारे में आपने पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ पे देखिए क्लोरोफार्म एक रंगहीन सुगंधित तरल पदार्थ है। क्लोरोफार्म की मूल खोज सैमुअल गुथरी ने की थी। सोब्रेन तथा लिविंग ने इसका इसका प्रयोग शल्य क्रिया यानी जब आपका ऑपरेशन होता है तो वहाँ पे आपको बेहोश किया जाता है, निश्चेतक के रूप में किया जाता है। आपसे पूछ सकता है क्लोरोफार्म को निश्चेतक के रूप में, या पहले ये पूछ लेगा किसने ढूंढा, सैमुअल गुथरी ने, या अगर ये पूछता है कि किसी निश्चेतक के रूप में किसने प्रयोग किया तो सोब्रेन तथा लिविंग ने इसका प्रयोग शल्यक्रिया में निश्चेतक के रूप में किया था। एथाइल अल्कोहल, इसे पीने के पीने से शरीर में उत्तेजना आती है, जो आपकी वाइन विस्की होती है। इसका प्रयोग मादक द्रव्य या शराब के रूप में किया जाता है। इसका प्रयोग मोटर या हवाई जहाज़ों में ईंधन के रूप में भी किया जाता है। इसका प्रयोग मोटर या हवाई जहाज़ों में ईंधन के रूप में भी किया जाता है। ईथर, यह एक रंगहीन अति वाष्पशील द्रव्य है। इसका क्वथनांक 35.45 34.5 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इसका सामान्य सूत्र आर ओ आर है। इसका प्रयोग शल्य चिकित्सा में पेन किलर के लिए किया जाता है, दर्द को कम करने के लिए किया जाता है ईथर का उपयोग। ठीक है, अगला प्रश्न आपके सामने है। अगला प्रश्न है निम्न on the following types of electromagnetics radiations which has a longest wavelength. कह रहा है कि निम्न में से निम्नलिखित प्रकार के किस विद्युत चुंबकीय विकिरण के सबसे लंबे तरंग दैर्घ्य होते हैं, यानी वह कौन सा ऐसा है जिसकी तरंग दैर्घ्य सबसे ज़्यादा होती है। Ultraviolet rays, gamma rays, radio waves और इंफ्रारेड। तो आपको बताना है इसमें किसकी तरंग दैर्घ्य सबसे ज़्यादा है, यानी किसकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पावर या रेडिएशन सबसे ज़्यादा है। तो यहाँ पे आप देखते हैं रेडियो तरंगों का जो रेडियो वेव्स हैं इनकी सी वाला ऑप्शन, रेडियो वेव्स जो हैं इनकी तरंग दैर्ध्य क्या है, सबसे ज़्यादा है। अब बात आती गामा किरणों की, अगर एक एक को देख लें तो सबसे पहले आपका है पराबैंगनी किरणें। पराबैंगनी किरणों की खोज किसने की थी? रीटर ने की थी। पराबैंगनी किरणों की खोज किसने की थी? रीटर ने की थी। दूसरी सबसे बड़ी बात है कि इसका तरंग दैर्ध्य 10.8 मीटर से लेकर के 10.7 मीटर तक होता है। 10.8 मीटर से 10.7 मीटर तक का होता है। पराबैंगनी किरणें सूर्य के प्रकाश, विद्युत विसर्जन, निर्वात, स्पार्क इत्यादि में उत्पन्न होती हैं। दूसरा है आपकी गामा किरणें। तो गामा किरणें की बात करें, इसकी खोज किसने की थी? हेनरी बेकुरल ने की थी। हेनरी बेकुरल ने की थी किसकी खोज? गामा किरणों की हेनरी बेकुरल ने की थी। गामा किरणें जो होती हैं इनका तरंग दैर्ध्य जो होता है ten point minus fourteen metre से लेकर के ten point minus ten metre तक का होता है, यानी सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाली किरणें होती हैं। ठीक है, अगली किरणें आपकी हैं अवरक्त किरणें, रेडियो किरणें। तो रेडियो किरणें की बात करें, रेडियो किरणें इस, ये दो प्रकार की होती हैं, एक लघु रेडियो किरणें होती हैं, एक दीर्घ रेडियो किरणें होती हैं। जो लघु रेडियो किरणें होती हैं इनकी खोज हेनरी हर्ट्ज ने की थी। इसकी तरंग दैर्ध्य ten point minus three metre से लेकर के वन मीटर तक की होती है। प्रायः इसका उपयोग रेडियो, टेलीविज़न और टेलीफोन में किया जाता है, जबकि दीर्घ रेडियो तरंगें जो होती हैं इसकी खोज मार्कोनी ने की थी। मार्कोनी ने की थी। दीर्घ रेडियो तरंग दैर्ध्य परिसर एक मीटर से लेकर के 10.4 मीटर तक होती हैं। इसका भी प्रयोग रेडियो, टीवी, फोन इत्यादि में किया जाता है। यानी सबसे बड़ी वेवलेंथ किसकी होती है? रेडियो तरंगों की। और उसके बाद लास्ट है इंफ्रारेड। तो इंफ्रारेड किरणें किसको कहते हैं? इसकी खोज, इसकी खोज किसने की थी? इसकी खोज विलियम हर्शेल ने की थी। और इसका जो तरंग दैर्ध्य होता है seven point eight into ten point minus seven metre से लेकर के ten point ten minus thirteen metre तक होता है। ठीक है, अगला आगे हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा नाइट्रोजन उर्वरक नहीं है? Which among the following is not a nitrogenous fertiliser. निम्न में कौन सा ऐसा है जो नाइट्रोजन का फर्टिलाइजर नहीं? तो आपको बताना है कौन सा ऐसा नाइट्रोजन का फर्टिलाइजर नहीं। तो इसमें super phosphate in lime, super phosphate in lime ये नाइट्रोजन का फर्टिलाइजर नहीं, जबकि अमोनियम सल्फेट और कैल्शियम साइनाइड ये सभी और यूरिया, यूरिया तो आप जानते हैं, तो ये सभी जो हैं कैसे हैं? नाइट्रोजन फर्टिलाइजर हैं। जो नाइट्रोजन का फर्टिलाइजर नहीं है वो आपका क्या है? Super phosphate of lime. आगे बढ़ते हैं। When common salt is mixed with ice the freezing point, कह रहा है जब हम साधारण नमक को पानी में मिला देते हैं, एक सेकेंड बस, When common salt is mixed with ice the freezing point, कह रहा है कि जब हम कॉमन साल्ट या साधारण नमक को पानी में मिलाते हैं तो क्या होता है? नमक के बर्फ के साथ मिलाने से हिमांग, उसका हिमांग बताना, फ्रीजिंग पॉइंट बतानी कि उसकी हिमांग या फ्रीजिंग पॉइंट जमने की टेंडेंसी में क्या होगा। देखिए जो आइसक्रीम बनाई जाती है उसमें नमक मिलाया जाता है ताकि उसकी फ्रीजिंग पॉइंट कम हो जाए। तो यहाँ पे क्या होता है, फ्रीजिंग पॉइंट क्या होगा, लोवेस्ट चला जाता है, यानी घटता चला जाता है, नीचे चला जाता है। आगे बढ़ते हैं। Calamine is an ores of, कह रहा है निम्नलिखित कैलामाइन किसका अयस्क है? कैलामाइन किसका अयस्क है? तो आपको बताना है कैलामाइन किसका अयस्क है। तो आप बताएंगे किसका अयस्क है, जिंक का अयस्क है। किसका अयस्क है? जिंक यानी जस्ता का अयस्क है, ठीक है। अब बात आती है कि ऊपर से और दिए गए हैं, टिन दिया गया, मैग्नीशियम दिया गया, कॉपर दिया गया है। तो टिन का अयस्क जो है उसे कहते हैं कैसीटेराइट, कैसीटेराइट कहा जाता है जिंक के अयस्क को। मैग्नीशियम का अयस्क है मैग्नेसाइट, डोलामाइट, ठीक है, एप्सम साल्ट और कीजेराइट। अगला अगर जस्ता की बात कर लें तो जिंक ब्लेड, कैलामाइन और जिंकाइट, ये किसके अयस्क हैं? जिंक जस्ता के अयस्क हैं। अगर तांबा की, तांबा की बात कर लें, लास्ट वाला जो आपका तांबा है तो इसका है क्यूप्राइट और मैलाकाइट। क्यूप्राइट और मैलाकाइट किसका अयस्क है? तांबा का अयस्क है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। Sound can not pass through, ध्वनि का किस माध्यम में गमन नहीं हो सकता? कह रहा है कि वह कौन सा ऐसा माध्यम है जिसमें ध्वनि का गमन नहीं होता है। तो ये आंसर आप बहुत पहले से जानते हैं कि निर्वात में ध्वनि का गमन नहीं होता, लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ें डिटेल में है इसलिए इस प्रश्न को लिया गया। चलिए देखते हैं। ध्वनि एक प्रकार की अनुदैर्ध्य यांत्रिक तरंगें हैं, एक प्रकार के अनुदैर्ध्य यांत्रिक तरंगें हैं जिनकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज से लेकर के 20,000 हर्ट्ज के बीच की होती है। यानी जो लिसनिंग वेव होती हैं जिसे हम सुन सकते हैं, ऑडिबल वेव होती हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, 20 हर्ट्ज टू 20,000 हर्ट्ज के बीच होती हैं। ये तरंगें हमारे कान में श्रवण संवेदना उत्पन्न करती हैं, यानी हमारा कान इसे सुन सकता है जिससे हमें सुनाई देता है। ध्वनि तरंगें ठोस, द्रव और गैस तीनों में संचरित हो सकती हैं। ध्वनि तरंगें ठोस, द्रव और गैस तीनों में संचरित हो सकती हैं। किसी माध्यम में ध्वनि की चाल केवल माध्यम के गुणों यानी प्रत्यास्था, अगर आपसे पूछा जाए किस पे डिपेंड करता है तो आप कहेंगे प्रत्यास्था पर डिपेंड, प्रत्यास्था घनत्व आदि पर निर्भर करती हैं। ध्वनि की चाल गैसों में सबसे कम, ध्वनि की चाल गैसों में सबसे कम, द्रव्य में उससे अधिक तथा ठोसों में सबसे अधिक होती है, तथा ठोसों में सबसे अधिक होती है। जबकि निर्वात में ध्वनि की चाल नगण्य होती है, जबकि निर्वात में ध्वनि की चाल क्या होती है, नगण्य होती है, यानी ना के बराबर होती है।
अगला है the disease scurvy occurs because of lack of the following vitamin in human body. किस विटामिन की कमी की वजह से स्कर्वी रोग होता है? तो आपको बताना किस विटामिन कमी से, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी, स्कर्वी रोग होता है। अब विटामिन सी का नाम क्या है? तो एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है उसका नाम क्या है? Ascorbic acid. अब बात आती है विटामिन सी मिलती कहाँ है? विटामिन सी मिलती है सिट्रस फ्रूट में। जिस फ्रूट में हेयर लाइक सब्सटेंस पाए जाते हैं, हेयर जूसी हेयर पाए जाते हैं, उसे क्या कहते हैं? सिट्रस फ्रूट कहते हैं। जैसे कि नींबू है, संतरा है, मौसमी है, तो इनमें जो विटामिन मिलती है उसे क्या कहते हैं? Vitamin C. और आपका दिया गया विटामिन ए। विटामिन ए का नाम है रेटिनॉल। विटामिन ए का रासायनिक नाम या केमिकल नाम क्या है? रेटिनॉल। विटामिन ए कहाँ मिलता है? ग्रीन और येलो वेजिटेबल्स में, सब्जियों में, फलों में और उनकी पत्तियों में मिलते हैं। विटामिन ए की कमी से जो डिजीज होती है उस डिजीज का नाम क्या है? रतौंधी। विटामिन ए की या नाइट ब्लाइंडनेस। अगला है विटामिन बी। विटामिन बी कहाँ से मिलते हैं? विटामिन बी का नाम क्या है? थायमीन। विटामिन बी का नाम क्या है? थायमीन। विटामिन बी नहीं होता बल्कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होता है, लेकिन विटामिन बी वन का नाम क्या होता है? थायमीन होता है। और ये अंडों तथा मांस तथा अनाज के छिलकों में पाए जाते हैं। इससे जो रोग होता है उसे क्या कहते हैं? बेरी बेरी। और विटामिन डी, विटामिन डी का नाम क्या है? कैल्सीफेरॉल। और यह सूरज की पराबैंगनी किरणों से त्वचा में स्वतः बनती हैं। इसकी कमी से बच्चों में सूखा रोग हो जाता है यानी रिकेट्स कहते हैं, और बड़ों में ऑस्टियोमलेशिया नामक रोग हो जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। The age of tree can be ascertained by, एक पेड़ की उम्र का पता कैसे लगाया जा सकता है? तो आपको बताना कि एक पेड़ की उम्र का पता कैसे लगाया जा सकता है। तो वर्तमान में अपनी वार्षिक छल्लों से, जो उसमें बनने वाले वार्षिक छल्ले हैं, जो हर साल उसमें रिंग बनती है, जैसे ये है आपका जाइलम फ्लोएम, तो जाइलम फ्लोएम हर साल बढ़ता रहता है और उससे एक रिंग का निर्माण होता है। आप लकड़ी भी कटी होगी तो उस पर देखेंगे छोटी छोटी डॉटेड लाइन ऐसे दिखती हैं कटी कटी, तो जो डॉटेड लाइन बनती हैं और डॉटेड लाइन जुड़ करके एक रिंग बनाती हैं, उसी को वार्षिक रिंग कहते हैं। और उसी वार्षिक छल्लों को काउंट करके ये पता किया जा सकता है कि पेड़ की उम्र कितने साल की हो गई। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। The process by which solar kinetic energy is converted into chemical energy of carbohydrate is known as. वह प्र, किस प्रक्रिया के द्वारा सूरज की गतिज ऊर्जा कार्बोहाइड्रेट की रासायनिक ऊर्जा में बदल जाती है? कह रहा है कि कौन सी यह प्रक्रिया है जब सूरज से आने वाली रोशनी किसमें बदल जाती है? कार्बोहाइड्रेट में बदल जाती है। तो आपने फोटोसिंथेसिस पढ़ा होगा, तो फोटोसिंथेसिस में आप पढ़ते हैं कि जब नीचे से पौधे जल लेते हैं जाइलम के द्वारा तथा एयर में प्रेजेंट कार्बन डाइऑक्साइड पत्तियाँ स्टोमेटा द्वारा ग्रहण करती हैं। उसके बाद सूरज के प्रकाश में पौधे लाइट रिएक्शन करते हैं और यह रिएक्शन कहाँ होता है?
क्लोरोप्लास्ट के ग्रेना सेल में होता है। तो जब लाइट रिएक्शन होता है तो वहाँ पे एक फॉर्मेशन होता है कि सोलर एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो जाती है, chemical energy that means carbohydrate किसमें कन्वर्ट हो जाती हैं, कार्बोहाइड्रेट। यानी सूर्य से आने वाले प्रकाश की किरणें जो कि एक सोलर एनर्जी के रूप में है, सोलर एनर्जी है, लाइट एनर्जी है, वो कन्वर्ट हो गई किस एनर्जी में, कार्बोहाइड्रेट में। अब जब यही कार्बोहाइड्रेट किसी जन पौधे में रहता है तो पौधा उसे कार्बोहाइड्रेट के रूप में ना स्टोर करके बल्कि स्टार्च के रूप में स्टोर करता है। और जब इसी स्टार्च को एनिमल खाता है, पौधे कैसे होते हैं, ऑटोट्रॉपिक, और जब इसी को एनिमल खाता है तो एनिमल उसे ग्लूकोज के रूप में तोड़ करके डाइजेस्ट करता है। लेकिन बाद में ग्लूकोज जब एनिमल बॉडी में ग्लूकोज की मात्रा अधिक होती है तो उसे एनिमल ग्लाइकोजन के रूप में स्टोर करता है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा, फोटोसिंथेसिस। यानी फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया में सूरज की ऊर्जा किस में बदल जाती है, रासायनिक ऊर्जा में बदल जाती है। From which part of the plant is turmeric commonly used colour colourant and antiseptic obtained. कह रहा है पौधे के किस हिस्से से हल्दी प्राप्त की जाती है जो आमतौर पर रंग और एंटीसेप्टिक के रूप में इस्तेमाल की जाती है। यानी हल्दी किस, सीधे सीधे कह दें तो हल्दी पौधे के किस भाग से प्राप्त की जाती है। अब आपको बताना हल्दी पौधे के किस भाग से प्राप्त की जाती है, तो हल्दी पौधे के तने से प्राप्त की जाती है। किससे प्राप्त की जाती है, तने से प्राप्त की जाती है। तने से और पौधे कई प्राप्त किए जाते हैं, जैसे अदरक है, आलू है, प्याज है, लहसुन है, ये सब तने का ही रूपांतरण है, खाद्य पदार्थों के रूप में तने का रूपांतरण है। जबकि अगर जड़ की बात कर लें तो जड़ भी रूपांतरित होकर के खाद्य पदार्थ बनाती है, जैसे कि गाजर, मूली, चुकंदर, ये जड़ का ही रूपांतरण है। तो जड़ का रूपांतरण गाजर, मूली, चुकंदर और गंजी, ये जड़ का रूपांतरण है। जबकि हल्दी, आलू, अदरक, प्याज, लहसुन, ये सब किसके रूपांतरण है, तने के रूपांतरण है। तो आपका आंसर इसमें क्या होगा, हल्दी। आगे बढ़ते हैं। Element that is not found in blood is, वह तत्व जो रक्त में नहीं पाया जाता। कह रहा वह कौन सा ऐसा तत्व है जो रक्त में नहीं पाया जाता, तो आपको बताना है कि रक्त में ना पाया जाने वाला तत्व कौन सा है, बताइए आपके सामने है। अब रक्त क्या है, रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। रक्त ब्लड जो होता है वो एक तरल संयोजी ऊतक होता है। तो रक्त के दो फेज पाए जाते हैं, एक फेज में क्या कहा जाता है रक्त का क्या होता है, प्लाज्मा फेज होता है, और दूसरा फेज क्या होता है उसका सॉलिड फेज होता है। प्लाज्मा फेज में इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक कंपोनेंट पाए जाते हैं, जबकि सॉलिड फेज में उसके सेल पाई जाती हैं, जैसे आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। तीन कणिकाएँ पाई जाती हैं जिसे आरबीसी कहते हैं, डब्ल्यूबीसी कहते हैं और क्या कहते हैं आप, प्लेटलेट्स कहते हैं। अगर प्लाज्मा की बात कर लें दूसरे फ़ेज़ में, यानी फ़र्स्ट फ़ेज़ प्लाज्मा की बात कर लें तो प्लाज्मा 55 से 60 परसेंट पाया जाता है। कितना पाया जाता है? आपको यही याद रखना है, प्लाज्मा कितना पाया जाता है? 55 से 60 परसेंट पाया जाता है ब्लड में। जबकि बचा हुआ 40 से 45 परसेंट क्या होता है? 35 से 40 परसेंट क्या होता है? ब्लड सेल होती हैं 40 से 45 परसेंट। और उसके बाद अगर बात करें कि इसमें कौन सा तत्व ऐसा है जो नहीं पाया जाता, तो वह है क्रोमियम। रक्त में कौन सा तत्व है जो नहीं पाया जाता, उसका नाम क्या है? क्रोमियम। दूसरी बात अगर कर लेते हैं कि ब्लड का जो फॉर्मेशन होता है वो मीजोसेल सेल से, अगर भ्रूण है तो उसके मीजोडर्म से भ्रूण रक्त का फॉर्मेशन होता है। जो तीन डर्म होती है ना, एक्टोडर्म, मेसोडर्म और एंडोडर्म, तो मीजोडर्म से रक्त का निर्माण होता है। जबकि अगर एडल्ट है तो एडल्ट के बोन मैरो में रक्त का निर्माण होता है। आगे बढ़ते हैं। Which of the following disease usually spread through milk, कह रहा है कि निम्न में से कौन सा ऐसा रोग है जो दूध के माध्यम से फैलता है। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी प्रायः दूध द्वारा फैलती है, दूध के माध्यम से फैलता है। अब यहाँ पे ट्यूबरक्लोसिस दिया गया है। ट्यूबरक्लोसिस किस किस में होता है? एनिमल में भी होता है, ह्यूमन में भी होता है। तो ट्यूबरक्लोसिस अगर एनिमल में है तो उसके दूध के साथ वो फैल जाता है और किसको हो जाता है? ह्यूमन को भी हो जाता है। ट्यूबरक्लोसिस किससे होते हैं? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस से होते हैं। और इसमें एक केमिकल बनता है ट्यूबरकुलिन। ट्यूबरकुलिन इसका विषैला पदार्थ होता है जिसकी वजह से आपके फेफड़े सड़ने शुरू हो जाते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। Orange are rich source of, कह रहा है कि नारंगी जो है किसका प्रचुर स्रोत है, नारंगी किसका प्रचुर स्रोत है। तो आप बताएँगे कि नारंगी में सबसे ज़्यादा क्या पाए जाते हैं? विटामिन पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। विटामिन कितने प्रकार के होते हैं? विटामिन दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? वाटर सॉल्युबल विटामिन और फैट सॉल्युबल विटामिन। जो वाटर सॉल्युबल विटामिन होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? विटामिन बी और सी। और जो फैट सॉल्युबल विटामिन होती हैं वो कौन कौन सी होती हैं? Fat soluble A, D, E और के, आप जानते हैं। आगे बढ़ते हैं। Which of the credit with the discovery of electron, किसको क्रेडिट दिया जाता है इलेक्ट्रॉन की खोज का? इलेक्ट्रॉन की खोज का श्रेय किसे जाता है? तो आपको बताना है कि इलेक्ट्रॉन की खोज का श्रेय किसे जाता है। तो जे जे थॉम्सन को। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया था? जे जे थॉम्सन ने किया था। और बाकी यहाँ पे कई नाम लिखे गए हैं, जैसे कि पहला है गोल्डस्टीन। गोल्डस्टीन ने क्या खोजा था? प्रोटॉन खोजा था। गोल्डस्टीन ने क्या खोजा था? प्रोटॉन खोजा था। और उसके बाद तीसरा आपका है जेम्स चैडविक। जेम्स चैडविक ने क्या ढूंढा था? न्यूट्रॉन की खोज की थी। और उसके बाद रदरफोर्ड हैं, रदरफोर्ड ने नाभिक की खोज की थी। तो आपके पास चारों के नाम हो गए, लेकिन जे जे थॉम्सन ने क्या खोजा था? इलेक्ट्रॉन खोजा था। और उसके बाद गोल्डस्टीन ने क्या खोजा था? ठीक, गोल्डस्टीन ने प्रोटॉन खोजा था। और आगे बढ़ते हैं तो जेम्स चैडविक, जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन खोजा था और रदरफोर्ड ने नाभिक की खोज की थी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं।
The characteristic smell of onion bulbs is due to, प्याज कंद की विशेष महक किस कारण होती है? कह रहा है प्याज कंद की विशेष महक क्यों, यानी प्याज की विशेष महक क्यों होती है? तो प्याज में सल्फर, सल्फर के यौगिक बनते हैं, प्याज में और लहसुन में सल्फर के यौगिक बनते हैं जिसकी वजह से उसकी गंध आती है। तो किसकी वजह से होती है? सल्फर यौगिक की वजह से आती है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। Washing soda use to the soften water domestically is actually, घरेलू तौर पर पानी को मृद बनाने के लिए वॉशिंग सोडा का इस्तेमाल किया जाता है। यह वास्तव में क्या है? कह रहा है जो वॉशिंग सोडा आप कपड़े धोने वाला सोडा यूज करते हैं उसका रासायनिक नाम क्या है या वास्तविक नाम उसका क्या है? तो उसका वास्तविक नाम क्या है? सोडियम कार्बोनेट। उसका वास्तविक नाम क्या है? Sodium carbonate. अब सोडियम कार्बोनेट, आगे बढ़ते हैं। सोयाबीन इज रिच इन, कह रहा है सोयाबीन धनी है या सोयाबीन में क्या ज़्यादा पाया जाता है? तो सोयाबीन किस चीज़ की धनी है? सोयाबीन में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है? प्रोटीन पाया जाता है। सोयाबीन में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है? प्रोटीन पाया जाता है। सो-, सोयाबीन में प्रोटीन सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। सोयाबीन का वैज्ञानिक नाम ग्लाइसिन मैक्स है। सोयाबीन का वैज्ञानिक नाम क्या है? ग्लाइसिन मैक्स है। इसमें प्रोटीन के अलावा खनिज, vitamin B complex, vitamin A, वसा, कैल्शियम, आयरन, फास्फोरस जैसे मिनरल भी पाए जाते हैं। Which of the following can fly, निम्न में से कौन उड़ सकता है? अब यहाँ पे चार पक्षियों के नाम दिए गए हैं, उनमें से पूछ रहा कौन उड़ सकता है? हॉर्नबिल, ऑस्ट्रिच, एमू और पेंगुइन। तो यहाँ पे आप बताइए कौन उड़ सकता है? हॉर्नबिल उड़ सकता है, बाकी कोई नहीं उड़ सकता। हॉर्नबिल पक्षियाँ उड़ सकती हैं, बाकी इसमें से कोई उड़ने वाला नहीं। पेंगुइन कहाँ पाए जाते हैं? अंटार्कटिक क्षेत्र में पाए जाते हैं, बर्फीले स्थानों पर पाई जाती हैं। The filament of electric bulb is made up, made about, made out of, कह रहा है कि जो फिलामेंट होते हैं बल्ब के अंदर, जो ऐसे बल्ब होता है तो बल्ब के अंदर जो तंतु होता है, ऐसे मान लीजिए कि एक बल्ब है और इसके अंदर ऐसे छोटा-छोटा एक तंतु लगा होता है, तो जो तंतु लगा होता है ये तंतु पूछ रहा है किसका बना होता है, तो इसी फिलामेंट को आपको बताना, फिलामेंट किसका बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। किसका बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। ब-, बल्ब के अंदर इसके ऑक्सीजनेटेड होने से बचाने के लिए इसमें क्या भर दिया जाता है? आर्गन गैस भर दी जाती है, जिससे बल्ब के अंदर टंगस्टन खराब नहीं होता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। When an iron nail get rusted the weight of nail, कह रहा है कि जब लोहे की कील को जंग लग जाए तो कील का वजन, जंग लगने के बाद कील का वजन क्या होता है? तो कील का वजन क्या होता है? बढ़ जाता है।
वो नमी एब्जॉर्ब कर लेती है। लोहे में जंग क्यों लगता है कि चूँकि हवा में नमी होती है और नमा, नमी के साथ अगर हवाएँ उससे जा कर के बैठ जाती हैं तो वो उसमें रस्टिंग शुरू हो जाती है। तो चूँकि नमी लेने के बाद कोई भी वस्तु अगर अपने दिमाग से आप सोचें कि अगर उस किसी वस्तु में हम नमी डाल दें, यानी उसमें नमी एब्जॉर्ब हो जाए, जैसे आपका कपड़ा है अगर वो नमी को ले लेता है तो उसका वजन बढ़ जाता है, या रुई बहुत हल्की होती है जब उसे भिगो देते हैं तो उसका वजन बढ़ जाता है। तो नमी लेने की वजह से लोहे का वजन क्या होता है, उसमें रस्टिंग होने शुरू हो जाती है और लोहे का वजन क्या होता है, बढ़ जाता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ें। The vitamin that is found in citrus food. मैंने अभी पीछे ही बताया था कि जब सिट्रस फूड में वह कौन सी ऐसी विटामिन है जो पाई जाती है, या कह रहा है विटामिन जो नींबू और संतरे के खट्टे खाद्य पदार्थों में पाई जाती हैं, तो उसका नाम क्या है, विटामिन सी। और विटामिन सी को क्या कहते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। In a refrigerator the refrigerant is, एक फ्रिज में शीतलक है, फ्रिज के अंदर जो शीतलक होता है जिससे फ्रिज में रखे गए पदार्थ आपके ठंडे हो जाते हैं, तो उन्हें आपको बताना है कि वो कौन सा पदार्थ होता है। चलिए बताइए कौन सा होता है, फ्रियान। कौन सी गैस होती है, फ्रियान। अच्छा, इससे एक गैस निकलती सी एफ सी, रेफ्रिजरेटर से एक गैस निकलती सी एफ सी। तो सी एफ सी किसको नुकसान पहुंचाती है, ओजोन लेयर को नुकसान पहुंचाती है। किसको नुकसान पहुंचाती है, ओजोन लेयर को। और एक अगला प्रश्न है, what is the chemical name of vitamin B two. कह रहा है विटामिन बी टू का रासायनिक नाम आपको बताना है। तो विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या होता है, विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या होता है, राइबोफ्लेविन। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या होता है, राइबोफ्लेविन। एस्कॉर्बिक एसिड किसका होता है, विटामिन सी का। रेटिनॉल किसका होता है, विटामिन ए का। और थायमिन किसका होता है, विटामिन बी वन का। ठीक है, तो राइबोफ्लेविन किसका है, बी टू का है। राइबोफ्लेविन किसका वैज्ञानिक नाम है, बी, विटामिन बी टू का। तो उम्मीद है कि प्रश्न आपको पसंद आए होंगे और ये सभी आए हुए किसी एग्जाम में प्रश्न हैं। तो फिर हम मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।